Affirmations सीधे तौर पर सबकॉन्शियस माइंड पर असर करते हैं, ये आप जानते हैं। Affirmations का चुनाव ध्यान से करें। ये ऐसा है कि आप अपने लिए क्या चुनते हैं, बिजनेस क्लास या इकोनॉमिक क्लास। वास्तव में जब आप Affirmations करते हैं, वो चुनें जो आप वास्तव में बनना चाहते हैं। आप Affirmations को कपड़ों की तरह डेली मत बदलें, ये आपकी मानसिकता से जुड़ा हुआ हिस्सा है। ध्यान से चुनाव करें, फिर उन्हें पकड़ कर रखें जब तक आप वो नहीं बन जाते। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप इसका असर 24 घंटे से लेकर 30 दिन में कभी भी देख सकते हैं। अब ये आपके ऊपर है कि आप कितनी गहराई से Affirmations को करते हैं। तो Affirmations को हर दिन या हर दूसरे दिन कहें और लिखें। Affirmations माइंड का एक ब्लूप्रिंट प्रिपेयर करता है, तो कुछ ऐसा करें कि वो जल्द से जल्द हो जाए। Affirmations के साथ अपने एक्शन प्लान को भी बदलें। जो भी Affirmations करें उसी तरह के एक्शंस लेने की कोशिश करें और उसी तरह के बदलाव जीवन में लाने का प्रयास करें। यूनिवर्स आपकी हेल्प ज़रूर करता है। आप Affirmations को एक सॉन्ग की तरह ना सुनें, उससे कोई प्रतिक्रिया नहीं होगी। बस आप सुनेंगे और भूल जाएंगे, जैसे कि आप अपने फेवरेट सॉन्ग के साथ करते हैं। Affirmations को सुनने के साथ उस पर काम करें। Affirmations को जिएं, उसे मानसिक तौर पर स्वीकार करें। जब तक आप किसी भी बात को, किसी विचार को मानसिक रूप से नहीं मानेंगे, तब तक आप पर किसी भी विचार का और किसी भी बात का असर नहीं होगा। आप Affirmations को मानसिक रूप से कह सकते हैं, आप उन्हें जोर से भी कह सकते हैं। ये मजाकिया लग सकता है पर असरदार है। खुद को आजमाएं और महसूस करें जो महसूस होता है। आपके लिए यह सबसे शक्तिशाली है कि बस उन्हें मानसिक रूप से कहें। जो भी आपको असरदार लगता है आप करके देखें, आपको रास्ते खुद ही मिलने लगेंगे। मेरा मतलब है कि मैं उन्हें मानसिक रूप से कहती हूँ, लेकिन अगर आप उन्हें मानसिक रूप से कह रहे हैं तो ध्यान दें कि दिमाग उन पर स्किप करना पसंद नहीं करता है। रात को सोने से ठीक पहले कह सकते हैं और आप उन्हें सुबह भी कह सकते हैं। खुद को आजमाएं और महसूस करें जो महसूस होता है। आपके लिए यह सबसे शक्तिशाली है। बस Affirmations को मानसिक रूप से कहें और Affirmations को लिखें ज़रूर। जो भी आपको असरदार लगता है आप करके देखें। मैं अभी भी Affirmations करती हूँ, मैं हर तरह के Affirmations करती हूँ और आप जानते हैं कि Affirmations काम करते हैं और ये करना बहुत अच्छी बात है।